हेलो गाइज़, कैसे आप सब अच्छे होंगे? मैं भी ठीक हूँ। मैं आज आपको एक लोक कहानी सुनाऊँगी जो कि बहुत ही अच्छी कहानी है और आप ध्यान से सुनिए, बिना स्किप किए हुए सुने। बहुत ही अच्छी स्टोरी है और लोक कहानी है, तो आप बने रहे वीडियो पे, मैं पूरी स्टोरी आपको बताऊंगी। तो बने रहे गाइज, सुनो।
उत्तराखंड लोक कहानी। एक माता और उसकी बेटी रहती थी। उसकी माता डेली काफल को लाती थी और अपने घर पे ला के उन्हें सुबह उठ के रोज़ मार्केट में दुकान पे बेचती थी और अपना घर का गुजारा बोले तो अपनी माँ और उसकी माँ अपना और अपनी बेटी का गुजारा उन्हीं काफलों से बेच के चलाती थी। एक दिन उसकी माँ सुबह सुबह काफल लेने गई सुबह उठ के, और उसकी माँ ने सुबह उठ के काफल ला के अपने घर पे रखे और बेटी को बोला, बेटी काफलों को आप बिल्कुल भी छूना मत और खाना भी मत, छूने से भी मना कर दिया कि आपने सिर्फ इनका ध्यान रखना है कि इसे कोई ना खाए। बेटी ने बोला, मम्मी मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है, मुझे थोड़ा सा तो चखने दो। उसकी माँ ने बोला, बिल्कुल नहीं, काफल कम हो जाएंगे तो हम बेचेंगे कैसे फिर, तो काफल में आपने बिल्कुल हाथ भी नहीं लगाना। तो बेटी ने बिल्कुल अपनी माँ का कहना माना है, उसने बिल्कुल काफल को देखा भी नहीं, छुआ भी नहीं, खाया भी नहीं और उसके ध्यान रखते हुए बैठ गई। बेटी को जैसे जैसे धूप लगी धूप लगी तो काफल तो हो गए कम, बेटी को आ गई नींद। बेटी छोटी बच्ची थी और बच्ची को नींद आ गई धूप में, बच्ची सो गई। माँ थकी हुई आई, बाहर से काम करके आई माता, और माता ने देखा बेटी सोई है। तो पहले तो माता को बेटी सोई हुई देखा और ऐसा गुस्सा आया कि मेरी काफल का ध्यान नहीं रख रही है और सो गई है। फिर उसकी माँ ने देखा काफल कम हो गए हैं, उसकी माँ को और चिड़चिड़ापन गुस्सा आ गया ये कि ये काफल तो कम हो चुके हैं, इसने सारे खा के सो गई है। जबकि बेटी को बहुत तेज़ भूख लगी थी, बेटी ने एक भी काफल नहीं खाया था। काफल ऐसी चीज़ है कि ये धूप में सिकुड़ जाता है और शाम जैसे होती है तो फूल जाता है। तो ये काफल जैसे माँ ने देखा कि इसमें तो बिल्कुल भी ये तो आधा भी नहीं रह गया है, बिल्कुल कम हो गया है। तो माता को आया उसकी गुस्सा, उसकी माँ ने उसे खूब मारा पीटा। बाद में उसकी माँ ने उसे इतना तेज़ धक्का दिया, उसके सर पत्थर पे लग के वो उसने अपने प्राण त्याग दिए। तो माता को बहुत दुख हुआ, माता ने उसे अपने गले से लगाया। माता ने बहुत रोई, बहुत बोला माता ने कि बेटा उठ जा, बेटा तो कहाँ से उठती, उसका प्राण निकल गए थे। तो उसके बाद ये उसकी माँ बहुत अफसोस हुआ। फिर शाम हुई, रात हुई, दूसरे दिन सुबह हुई, माँ ने देखा काफल तो पूरे भर गया डब्बा फिर से। माता ने तब जाके पता चला माता को कि धूप से कम हो गए थे और ये सुबह होते ही एक डब्बा भर गया तो ये छाया में फूल जाते हैं। माता को बहुत ही अपने पे बहुत गुस्सा आया, बहुत ही क्रोध आया। माता ने बहुत माफ़ी मांगी पर लेकिन तब माफ़ी मांग के भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि तब तक बेटी का प्राण निकल चुका था। माता को इतना दुख हुआ कि माता ने अपने रोते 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 यही बोला, पुरपुतई पुर पुर। मतलब इसका मतलब ये होता है कि वो काफल पूरा है बेटा, पूरा है, मेरे से गलती हो गई है। तो माता को बहुत पछतावा हुआ है कि मैंने अपनी बेटी को मार दिया और उसने भूखी प्यासी बेटी मेरी मर गई है। उसने पहले से उसे भूख लगी थी, ऊपर से मैंने उसे मार दिया। माता भी रो रो के बुरा हाल हो के माता ने अपने प्राण त्याग दिए, बेहोश हो गई थी। उसके बाद उसके भी प्राण त्याग गए। फिर ये इन्होंने दोनों माँ बेटे ने, माँ बेटी ने पक्षी का रूप धारण करा और ये पक्षी बनने के बाद एक पक्षी बोलती है, काफल पाको मा ना चाको, मतलब माता काफल जो पाके मैंने नहीं चाके। तो आप उनकी आवाज़ सुन लीजिए।
तो ये इसी पक्षी की आवाज़ है जो ये पक्षी मैं दिखा रही हूँ। तो बहुत ही sad story है ये, सच की रियल बात है ये, क्योंकि ये बहुत पहले पुरानों में हुआ था उत्तराखंड में ये घटना। और ये पक्षी यही बोलती है कि कफल पाको मैंने चाको, इसकी माँ बोलती है पुरपुतई पूर पूर, कफल बल पूरा है। और ये यही बात बोलती है कफल पाको मैंने चाको। तो आप देख सकते हो गाइज, इनकी आवाज़ भी आपको सुना दे रही मैं माँ बेटी की। तो thank you guys, video अच्छी लगी तो लाइक कर दे।